हेलो फ्रेंड, तो कहिए कैसे हो आप सब? तो आपने चाट तो बहुत खाई होंगी, क्या कभी आपने मखाने की भी चाट खाई है? अगर हाँ तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना। अगर नहीं खाई तो चलिए आज मैं makhane ki chart बनाती हूँ जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए करते हैं शुरुआत। पहले एक कढ़ाई लेंगे, उसमें मैंने मखाने डाल दिए रोस्ट करने के लिए। इसमें थोड़ा सा घी डालेंगे, एक चम्मच के बराबर घी डाला है और इसको अच्छे से रोस्ट कर लेते हैं। अभी मैं makhane ki chart जो बना रही हूँ वो टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी है, क्योंकि मखाने फाइबर से अच्छे से भरे होते हैं और इसमें फ़ैट की क्वांटिटी बिल्कुल नहीं होती। मखाना वैसे भी बॉडी के लिए बहुत अच्छा होता है, तो इसीलिए बच्चे जैसे कई बार कहते हैं ना कि छोटी मोटी भूख लग रही है मम्मी, कुछ चाहिए चटपटा सा, तो इसीलिए हमें हम मखाने वाली चाट बच्चों को दे सकते हैं। तो देखो हमारे मखाने अब रोस्ट हो गए। अब देखो एक चेक कर लेती हूँ मैं, देखो कितने अच्छे से फूट रहा है ना। तो हमारे मखाने अब रोस्ट हो गए। अब गैस को कर लेती हूँ बंद। तो चलिए अब इनको ठंडा होने देते हैं। एक बाउल में मैंने ये चार से पाँच चम्मच दही लिया है और उसमें एक चम्मच डाल दिए चीनी और इसको अच्छे से फेंट लेंगे। हमें दही इतना फेंटना है जो कि दही हमारा बिल्कुल इकसार हो जाए, इसमें दाने दान ना रहे और पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे। तो चलिए अब बनाते हैं चाट। अब मेरे देखो मखाने ठंडे हो गए थे, इसलिए मैंने बाउल में निकाल लिए। अब इसमें डालेंगे चार मट्ठी, चार से पाँच मट्ठी डालेंगे। अभी तो मैं चार डाल रही हूँ, आप मट्ठी थोड़ी कम भी ले सकते हो या ज़्यादा भी ले सकते हो। तो देखो मेरे थोड़ी कम लग रही थी, इसलिए मैंने एक मट्ठी और डाल दी है। अब इसमें डालिए एक बारीक कटी हुई मिर्च। अगर बच्चों के लिए बना रहे हो तो मिर्च ना डालें, हरी मिर्च डालिए। और ये थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाला है और आधी चम्मच चाट मसाला डाला है। और अब डालेंगे दो चम्मच दही। अभी मैं दही थोड़ा डाल रही हूँ क्योंकि बाद में दही अच्छे से डालेंगे इसलिए। तो देखो दही डाल दिया है। अब इसमें डालेंगे हम बारीक कटी हुई प्याज। तो थोड़ी सी प्याज डाल देते हैं, एक ही प्याज डाली है बस इसमें मैंने। थोड़ी सी प्याज डाल देते हैं और थोड़ा सा ही डाल देंगे बारीक कटे हुए टमाटर। फैलाते हुए अच्छे से डाल दिए। अब इसमें डालेंगे और अब इसमें डालेंगे मीठी सोंठ। ये मीठी सोंठ मैंने घर पर ही बनाई थी। और अब डाल देंगे इसमें दही। देखो दही अच्छे से डाल देंगे अब इसमें।
अगर आप दही थोड़ा कम खाते हो तो कम कर ले, पर मुझे तो दही की क्वांटिटी चाट में ज़्यादा चाहिए, इसलिए मैंने थोड़ा ज़्यादा डाला है दही। अब इसके ऊपर डल लगा देते हैं। जो नमकीन आती है ना फीकी वाली, हाँ वो लगा देते हैं इसमें। आप कोई दूसरी नमकीन का भी यूज़ कर सकते हो। ये इसमें ये जो फीकी है ना नमक है ना मिर्च है, वो डाली है मैंने इसमें। अब डालते हैं थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी ही डाली है क्योंकि पहले भी डाल दी थी ना, और थोड़ा ही नमक डाला है। नमक भी मैंने पहले डाल रखा था इसलिए थोड़ा डाला है। अब डालेंगे हरी चटनी। ये चटनी हरे धनिया और हरी मिर्च की बनाई है, इसमें पुदीना नहीं डाला है तो वो डाल देंगे थोड़ी। और अब डालेंगे इसमें भुना जीरा, थोड़ा सा डाला है भुना जी, भुना जीरा भी। और अब थोड़ा सा दही और डाल देते हैं। देखो थोड़ा सा दही डाला है, थोड़ा फिनिशिंग टच देना अब इसमें इसलिए। <laughs> और अब डालेंगे मीठी सौंठ थोड़ी सी। देखिए कितनी अच्छी बन के तैयार हुई है, लग रही है ना भल्ले पापड़ी की तरह। और अब डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ा सा डाल देंगे भुना जीरा और थोड़ी सी किशमिश डाल देंगे इसमें और थोड़े से ही डाल देंगे काजू। ये चार पांच काजू लेके मैंने हाथ से ही थोड़े थोड़े क्रश कर लिया है इनको। और चलो अब देखो हमारी चाट चाट बिल्कुल तैयार है। देखो कितना अच्छा कलर आया है ना, लग रहा है ना भल्ले पापड़ी की तरह। तो देखिए एक थोड़ा सा लेके दिखाती हूँ मैं आपको।
मम्मा।
देखो कितना अच्छा अंदर तक जो मैं हमने स्टार्टिंग में दही डाला था ना, वो इसीलिए डाला था ताकि अंदर तक दही हमारा इसमें मखानों में चला जाए। तो देखो कितना टेस्टी लग रहा है ना, आ रहा है ना मुंह में पानी। अगर हम मखानों को पहले ही रोस्ट करके रख लेंगे तो हमें चाट बनाने में ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करना ना भूलें। Okay bye. तो मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ।